छल, कपट, दोखा इन सब्दों से संसार का कौन सा अव्यक्ति अवगत नहीं होगा सभी जानते हैं कि ये दोखा क्या है, विश्वास खात क्या है प्यार में अक्सर लोग इसी के सिकार होते हैं हम जिन से प्रेम करते हैं, सदा उनके समी बराना चाहते हैं नहीं चाहते कि कभी अपनों से दूर होना पड़े, बिछड़ना पड़े चिन्ता करते हैं हम की, स्वयम से दूर नहीं होने देना चाहते डर लगता है हमें कि कहीं हमारा साथन छुट जाए परन्तु एक समय के पस्चा, प्यार, रंग दिखाने लगता है हर छोटी छोटी बातों में हमसे जगडने लगता है हमसे पीछा छुडाने की हर संभव कोसिस करता है कभी मजबूरी बताता है, तो कभी हमें ही दोजी ठैराता है लेकिन सच, सच तो कुछ और होता है या तो उसका मन भर गया होता है या फिर उसे कोई और मिल गया होता है वह हमें अन्देखा करना सुरू कर देता है उससे एक बार बात करने के लिए हम तड़ जाते हैं हमारा दिन और रात बस उसकी यादों में रो रो कर गुजरता है और उस बेवफा को फर्क भी नहीं पड़ता जिसका हम कभी चान हुआ करते थे उसका जहान अब कोई और होता है दिल बहुत तडपता है, बहुत रोता है पर हम कर भी क्या सकते हैं हमारे लिए तो सब कुछ वही थी हमारी जान भी, हमारी पहचान भी अब जब कभी देखते हैं उसे तो दिल को तसंदी दे देते हैं उसका खुबसूरत चहरा अब घिनावना हो गया है अब वो वो नहीं गही जो कभी हुआ करती थी अब तो अपने ही पसंद पर सर्मिंदा हो जाते हैं उसे पाने की चाहत आज भी दिल में है पस अब वो हमारी नहीं है वो किसी और की हो चुकी है वो बदल चुकी है जितना हम तड़बे हैं उसके लिए भगवान करें उससे ज़्यादा वो भी भोगे वो भी जानें कि कैसा लगता है अपना सब कुछ खोके खुला नहीं सकते पर उसका प्यार हमारे दिल से मिटा दे राधे राधे